Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पत्रकार Arzoo kazmi जी को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है और खासकर भारत और पाकिस्तान के रिश्तों में बहुत ही जबरदस्त नॉलेज और गहरी पकड़ रखते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, जिसमें ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में। तो इस वीडियो को अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। और ये वीडियो का सेकंड पार्ट है, फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हम चैनल पे आपके लिए डाल चुके हैं, जिसे आप लोगों ने बहुत ज्यादा प्यार दिया था। तो अगर आपने वो नहीं देखा तो आप जाके उसे भी जरूर देखें, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो चलिए साथ मिलकर ये वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय भारत।
सीपोर्ट बना रहा है भारत। दूसरा उसमें सबसे बड़ी सिग्निफिकेंट बात यह है कि जो भाईजान अमेरिकन परेशान क्यों है उस सीपोर्ट की वजह से, उसकी वजह यह है कि वो इस वक्त तीन चीज, भारत जो है वो रशिया के साथ सीधा ट्रेड करेगा और जो बाल्टिक स्टेट्स होंगी वहां से सीपोर्ट्स, और अमेरिका जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं कंप्लीटली कट ऑफ हो जाएंगे, वो सेल्फ सस्टेन हो जाएंगे। दो कंट्री आपस में डायरेक्ट अगर ट्रेड करें उन्हें बाहर की चीजों की जरूरत नहीं रहेगी। इस वक्त अमेरिका को सबसे बड़ी जो थ्रेट है, जो पुतिन साहब गए हैं चाइना, सबसे बड़ी थ्रेट ये है, एक तो वो डॉलर के खिलाफ ब्रिक्स को स्ट्रॉन्ग करेंगे, एक नई करेंसी बनाने के बारे में सोच रहे हैं और नया इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, पेमेंट सिस्टम बनाने के बारे में सोच रहे हैं कि किस तरीके से पूरा वेस्टर्न सिस्टम जो है उसको कट ऑफ कर दिया। ये दोनों मिलकर सोच रहे हैं, चाइना और रशिया। और इसी वजह यहाँ पे ये सारे लोग तो खैर नशा करके फिर रहे हैं अमेरिकन, तो इनको कोई पता ही नहीं कि हो क्या रहा है, बिल्कुल कोई पता नहीं इनको, बिल्कुल इनको देख गाजा के अंदर देख लें आप, इसकी सबसे बड़ी अलामत यह है। पिछले हफ्ते इन्होंने कहा है जी कि हम असला बंद कर देंगे, साथ ही तीन चार दिन के बाद फिर खोल दिए, खोल के दिए। अब कहते क्या है, कहते हैं हम हम टैंकों के असला दे रहे हैं, कहते हैं हम चाहते हैं टैंकों से मार लो फलस्तीनियों को, जहाजों से ना मारो। ये इनकी पॉलिसी है अमेरिकन की। तो अगर इस तरह करें,
सर हमारी तरफ सर हमारी तरफ तो अफगानिस्तान बॉर्डर पे भी अ, दो चार दिन से जो है वो मुसलसल लड़ाई जो है वो बढ़ चुकी है। ये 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 न्यूज़ भी आ रही है।
लड़ाई रुकी कब थी लड़ाई आपके नोटिस बढ़ेगी वो जाहिर है, जब आप कमजोर होंगे, जब स्टेट कमजोर नजर आएगी तो बाहर से लोग हमले करेंगे।
नहीं रुकी नहीं, बढ़ चुकी है अब तो। और
स्टेट से नौ मई वालों को, लोगों को सजा नहीं दी जा सकी। आपके स्टेट का गिरबान रोजाना अली अमीन गंडापुर जो है केपी के, के जो चीफ मिनिस्टर, रोजाना आपका गिरबान पकड़ते हैं आपकी स्टेट का डेली बेस पे, आप उसका कोई जवाब नहीं दे पाते। आप खान साहब डेली बेस पे आपकी स्टेट का गिरबान पकड़ते हैं, खान साहब डेली बेस पे आपकी स्टेट को 1971 याद कराते हैं, खान साहब डेली बेस पे अपने आप को मुजीबुर रहमान बना लेते हैं। आपकी स्टेट उसको कंट्रोल कर चुकी, कर सकी? खान साहब ने, मैं कल हैरान हो गया था, खान साहब के खैर अंदर घर में भी झगड़े शुरू हो चुके हैं। खान साहब जब अदालत में अगले दिन आए हैं, बीबी बुशरा भी आई है, वो इनकी बहनों से खान साहब मिन्नतें करते रहे, मेरी बाजी को मिल लो, मेरी बाजी से सलाम कर लो। उसने कहा परे हट, तू कौन है?
वो तो उन्होंने फैमिली अफेयर, वो अपना सारा दिन आते हैं जेलों में, मजे करते हैं, देसी मुर्गियां खाते हैं, बकरे की रानें खाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं। वो तो इस तरह इस तरह हनीमून पर चल रहा है भाई काम। तो आपकी स्टेट तो इतनी मजबूर है। मैं बल्कि आपकी स्टेट को ये मशवरा देना चाहूंगा, अगर इस तरह आपने लूले लंगड़े होकर स्टेट चलानी है तो चाबियां इसको दो भाई। खान साहब को तो उस्मान बुजदार आए वापस, पिंकी पीर नहीं आए, और दूसरी वो एक और खान, ये आए अपना चलाएं, छह महीने नहीं निकाल सकेंगे ये, छह महीने नहीं निकाल सकेंगे। इनके पास सबसे बड़ी बात ये जो टेक्नोक्रेट टीम थी इनके पास, उसका सबसे बड़ा हेड असद उमर था, इकोनॉमिस्ट जो था, तीन महीने नहीं निकले उससे।
सर हम्म।
दूसरा सबसे बड़ा इनका जो पटाखा था वो उस्मान बुजदार था। एक पटाखा आजकल केपीके में चल रहा है। तो छह महीने उसके बाद देखें टीम भी तो देखे ना इनकी, असद उमर साहब थे, मुराद सईद साहब थे, इतने इतने बड़े फिलासफर ये इनके पास थे, जुल्फी बुखारी साहब, उनसे बड़ा इकोनॉमिस्ट कौन होगा? दे इनको चाबियां पाकिस्तान के महीने छह निकलेंगे। चले तो ये भी
सर ये तो करके देख चुके हैं, लेकिन सर ये तो अभी इस इंतजार में, ये गवर्नमेंट तो इस इंतजार में है कि भारत में नई गवर्नमेंट आ जाए तो ये ट्रेड करेंगे, लेकिन वहां से तो बड़ा ठंडा ठार किस्म का जवाब आ रहा है।
देखें ट्रेड, देखें ट्रेड आपकी जरूरत है, भारत की जरूरत है।
हम्म।
वो पहले ही तरक्कियों पे हैं, वो पहले ही रीजनल पावर बन चुके हैं, आपसे सौ साल आगे हैं, आपकी सोचों से वो बहुत आगे जा चुके हैं। बहुत आप अभी तक जिहाद से ही नहीं निकल पा रहे। आपका सबसे बड़ा अलमिया तो ये है कि आप अपने इस्लाम का चूरन बेचते हैं लोगों को कंट्रोल करने के, आप इस इस स्टेज से आगे नहीं जा पा रहे। चले ठीक ठीक, इस्लाम इंग्लिश में सिखा दो यार इनको, ट्वीट तो कोई पढ़ नहीं सकता, कोई दो फिक्रे इंग्लिश में लिख नहीं सकता। और जितने पॉलिसी मेकर हैं सबके बच्चे लंदन पढ़ रहे हैं, टोरंटो पढ़ रहे हैं। अभी मैं पांच मिनट पहले मुझे किसी ने ट्वीट किया, उन्होंने कहा टोरंटो तो आधा टोरंटो खरीद लिया आपके हाजिर सर्विस सरकारी ब्यूरोक्रेट्स ने, रिटायर्ड नहीं, हाजिर सर्विस ब्यूरोक्रेट और जजों के बच्चे सब बैठे हैं टोरंटो, और मिलियंस मिलियंस की प्रॉपर्टियां कैश पे खरीद रहे हैं, मिलियंस।
बिल्कुल सर यहाँ तो बस जिहाद जिहाद ही सिखाते रहते हैं, लेकिन सर आपकी वो बात भी सही साबित हुई, वो दुबई लीक्स वाले वो तो 24 आवर्स में वो खबर गायब हो गई।
पता मुझे तो भाई किसी ने तकलीफ ही नहीं की कि उसको कोई डिनाई करे, किसी ने तकलीफ ही नहीं की कि इसके ऊपर पहले एक झूठा मूठा कमीशन बना दिया जाता था, हम इस पे कमीशन बना दिया। कोई एक आध वजीर जो है वो आके कह देता है हम कानून को हाथ में नहीं लेने देंगे, इनको पकड़कर करार वाकई सजा दी जाएगी। किसी ने वो भी तकलीफ नहीं की। उसकी वजह यह है आरजू, आप ना सिर्फ मुआशी तौर पर बैंकरप्ट हो चुके हैं, आप अखलाकी तौर पर भी बैंकरप्ट हो चुके हैं। आपकी सोसाइटी के हालात इतने खराब हैं कि शरीफ आदमी को लड़की का रिश्ता को नहीं देता भैया वहां पे। कहते यार ये तो बेवकूफ है, तो ये बहुत शरीफ है यार, इसको कहाँ लेना है, ये तो लड़की भूखी मर जाएगी यहाँ पे। तो ये तरह हकीकत आरज़ू, ये अब कुछ समझ नहीं आ रही कि अब आप कहाँ जाएंगे। आपकी आप पस्तियों की नई से नई गहराइयां ढूंढते फिर रहे हैं, आपको पता नहीं कौन चला, मैं पता नहीं चला चला कौन रहा है आपको। मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि लोग मायूस होते जा रहे हैं। मेरे जैसे लोग जो बाहर बैठे हैं, जो पहले सोचते थे कि शायद काजी फायज ईसा साहब आएंगे, आसिम मुनीर साहब आएंगे, इनके किरदार दूसरे लोगों से ठीक हैं, कुछ ठीक हो, लेकिन आज आज की जुडिशरी के कपड़े तो नवाज शरीफ साहब ने भी उतारे। उन्होंने जलसे में कहा जब दोबारा वो सदर बने हैं, एक तो ये कि उनके जलसे के अंदर सारे सत्तर सत्तर साल के सियासतदान बैठे हुए थे जिनको ट्वीट के स्पेलिंग ही नहीं आते, तो लेकिन ये कि उन्होंने कहा है कि भाई नकवी साहब ने बहुत लूटा, वो जो जज थे सुप्रीम कोर्ट के, वो रिजाइन दे के घर चले गए, एंजॉय कर रहे हैं अपनी प्रॉपर्टी का वो।
हम्म।
उन्होंने एजाजुल हसन साहब के बारे में भी कहा कि इनको क्यों नहीं पकड़ा जा रहा। फिर उन्होंने कहा कि साकिब निसार की मेरे पास वीडियो मौजूद है, उसको क्यों नहीं पकड़ा जा रहा। फिर वो एक जज साहब मेरे भी वाकफकार थे, वो बेचारे वो फौत हो चुके कोरोना पीरियड में, जिनके बारे में वीडियो भी थी उनकी, मेरे भाईजान, मेरे बड़े भाई के क्लासमेट थे वो, अरशद मलिक साहब, उनके बारे में भी जिक्र उन्होंने किया, लेकिन कोई पूछने वाला ही नहीं, कोई सजा जजा ही नहीं।
सर आपकी जो स्टेटमेंट थी कि मोदी जी जैसा लीडर चाहिए, वो इंडियन मीडिया ने बहुत उठाई है, बहुत जगह पर आपकी वो बात की गई।
मैं इतना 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 रिस्पॉन्ड आया, मैं इतना इस चीज पे आप सोच नहीं सकते आरज़ू, मेरे लिए I am so proud कि मुझे इतना प्यार और मोहब्बत, बड़े मैसेज आए भारत से मुझे, बड़े मैसेज, और मैंने उसमें खैर मैंने कोई एग्जैजुरेशन नहीं की, मैंने उसको फैक्ट कहा था।
hmm.
भारत की तरक्की के लिए मोदी साहब का होना बहुत जरूरी है, नंबर वन। दूसरा, जहां देखें इस प्रोसेस को मैंने बड़ा भारत को बड़ा क्लोजली मॉनिटर करता हूं चीजों में, मैं I am very much, मेरा प्यार मोहब्बत बहुत है, तो उसमें आरज़ू देखें प्रोसेस तो बड़े अरसे से शुरू है, ऐसे बात नहीं है, लोगों को उनको भी क्रेडिट देना चाहिए। जिस तरह मैं हमेशा कहता हूं कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की बुनियादें जो थी वो नेहरू साहब ने रखी थी, मौलाना आजाद ने रखी थी, वो तो बहुत पुरानी बात फिफ्टीज की। मनमोहन सिंह, मोरारजी देसाई, वाजपेयी, इन लो, लोगों के किरदार थे, किरदार थे इनके, नेशनलिस्ट थे वो भी, ऐसी बात नहीं है, उनके अंदर भी नेशनलिज्म था, लेकिन उसको क्लोजिंग दी है मोदी साहब। कल मैं एक जगह पे बैठा था तो मैं अक्सर दो चीजें आज बताना चाहूंगा कि जयशंकर साहब ने भी जो कल जिसमें किया था वो सूरत के अंदर गुजरात में थे, तो मैं कल कुछ कुछ गुजराती दोस्तों में बैठा हुआ था। मैं अक्सर पहला क्वेश्चन उनसे ये करता हूं कि मुझे ये बताओ गुजरात के मतलब क्या है, गुजरात क्या है। तो वो अक्सर मैं ये मैं कहता हूँ the land where the Gujjar and Jats live together, क्योंकि मैं खुद जाट हूं तो Gujars and Jats live together, that is called Gujarat. तो मैं उनको फिर दूसरी चीजें जो बताता हूँ खासकर इस हवाले से कि Gujar, I am huge fan of Gujarat. एक तो सूरज सूरत गुजरात था जब सबसे पहले ब्रिटिश आए थे, एक तो उसकी हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस। दूसरा गांधी साहब वहां से थे, हमारे जिन्ना जो थे वो वहां से थे, गुजराती थे। फिर मोदी साहब गुजराती, मैं अम, अ, दूसरा अडानी और अंबानी वो गुजराती। मैं am very much inspired, very intelligent people, very determined, very determined leadership. मैं मैं हैरान हूँ।
लेकिन सर आपने तो ये कहा कि पाकिस्तान को मोदी मोदी जी जैसा लीडर चाहिए, लेकिन वो इमरान खान साहब तो कहते थे कि जब तक मोदी जी हैं जब तक बात ही नहीं हो सकती भारत से।
देखें जो कल डॉक्टर जयशंकर साहब ने भी भारत इकोनॉमिक राइजिंग के अंदर जो स्पीच दी, उन्होंने भी मेंशन किया कि पाकिस्तान इंडिया के हालात को डिग्रेड किया था मुर्शिद पाक ने 2019 में। उनकी बात ऐसे ही है, बिल्कुल ठीक कहा उन्होंने। लेकिन देखें इस वक्त आपके पाकिस्तान के अंदर ये फैशन बन चुका है कि हर सियासतदान जो उठता है मिसाल भारत की देता है। ये इसमें कुछ मौलाना फजलुर रहमान ने अगले दिन मिसाल दी है भारत की तरक्की की, लेकिन करके दिखाओ वैसे जिस तरह वो नेशनलिस्ट है।
हम्म।
देखें नेशनलिज्म, मोदी साहब का करेक्टर देखें, नेशनलिज्म देखें, उसके अंदर लोगों ने हिम्मत की, इसमें कोई शक नहीं, तालीम उन्होंने हासिल की, लेकिन नेशनलिज्म दिया उन्होंने lower middle class, middle class, lower middle class को, भारत को उन्होंने एक तो लफ्ज भारत प्रमोट किया उन्होंने, और फिर उसके बाद उन्होंने नेशनलिज्म दिया है। इसकी कोई मिसाल है। और मैं मेरी मैं भी यही कहता हूं, पाकिस्तान कोई भी कंट्री, नेशंस ओनली थ्राइव और और राइज विद नेशनलिज्म। जब जब तक आपके अंदर प्राइड नहीं होगी कि मैं अपने खित्ते को आगे लेके चलूंगा, उस वक्त उस वक्त तक आप तरक्की नहीं कर पाएंगे। हमारा अलमिया यही है कि हमारे अंदर नेशनलिज्म नहीं है, हमें पता ही नहीं है हम हैं कौन। मैंने जिस तरह हमेशा कहता हूं आपको आइडेंटिटी क्राइसिस है, सुबह उठते हैं तो अब्दाली और गौरी के रिश्तेदार बन जाते हैं, शाम को आप अरबों के रिश्तेदार बन जाते हैं, पता नहीं क्या से क्या नाम ना।
हम्म।
देखें फैसल, जिस तरह मैं हमेशा कहता हूं कि वो शाह फैसल होते थे, वो पाकिस्तान के करीब से गुजरे तो हर बच्चे का नाम फैसल रख दिया, दो शहरों का नाम फैसलाबाद रख दिया। आप पता नहीं क्या बात है, क्यों आप फैसिनेट करते हैं इन चीजों के साथ, हालांकि वो आपको पूरा इंसान ही नहीं समझते। आपके पठान भाई आपको, जिनको आप कहते हैं गौरी अब्दाली, वो पूरा मुसलमान ही नहीं समझते। टीटीपी का मंशूर ये है कि हमने इस्लामाबाद को फतह करके वो आपको मुसलमान करना है, ये उनका मंशूर है टीटीपी का। तो आप पता नहीं क्यों इतने उनके इश्क में इन्वॉल्व हैं कि सुबह शाम आप उनके गीत गाते हैं कि पाकिस्तान बनेगा अफगानिस्तान, पाकिस्तान बनेगा अफगानिस्तान, बस यही गीत गा रहे हैं। लेकिन कोई समझ नहीं कि आप आपका आपकी डेस्टिनेशन क्या है, कहाँ जाएंगे आप, कहाँ पहुंचेंगे। पड़ोस वाले जो हैं वो आ, वो चांद को चांद पे चले जा रहे हैं, आप जो हैं अफगानिस्तान जा रहे हैं। कोई समझ
सर वो तो मुस्तफ़ा कमाल जो है उन्होंने भी अभी रिसेंटली जो कहा था कि जो पड़ोसी हैं वो चांद पे चले गए हैं और हमारा जो हाल है उसके ऊपर उन्होंने
मियां नवाज शरीफ साहब ने भी कहा, कहते चांद पे हमने जाना था, कहते गलती से हमारा नक्शा चोरी करके भारत वाले ले गए, वो पहुंच गए वहां पे।
पहले वो इकोनॉमी पे भी कह रहे थे कि उन्होंने हमारे आइडिया चोरी कर लिया, अब चांद पे भी चले गए। मोदी जी जो है वो पता नहीं नेक्स्ट टाइम आके क्या करेंगे, क्योंकि अभी फिर वो आने वाले हैं और तब भी हमारी कई चीजें लगता है चोरी कर लेंगे। Thank you so much sir.
Arzoo बल्कि आरज़ू मैं मैं जा, जा रहा हूँ अबू धाबी और वहां जो मैं फिर दोबारा जाऊंगा वहां मस्जिद से भी और मंदिर जाके जो नया मंदिर वहां बना है वहां से लाइव शो करेंगे आपका।
जी, जी। बिल्कुल, डेफिनेटली सर, कब जा रहे हैं आप?
मैं विद इन अ वीक जा रहा हूँ कुछ दिनों के लिए अबू धाबी, लेकिन वहां से हम लाइव, इस दफा मेरा दिल था कि लाइव शो करें अपने देखने वालों को, सारे खुश हों।
हम्म। बिल्कुल, डेफिनेटली।
वहां पे वो एक मास्क, बहुत खूबसूरत मास्क भी है, 10-15 मिनट वहां से 10-15 मिनट मंदिर जाएंगे और मैग्निफिसेंट दोनों बिल्डिंगें, मस्जिद भी और मंदिर बहुत खूबसूरत है। वो एंजॉय
बिल्कुल ऐसा ही है। और सर दोनों जगह पे आप मेरे लिए दुआ कीजिएगा, मैं तो मंदिर में भी दुआ करती हूँ और मस्जिद में भी दुआ करती
एंजॉय करेंगे दोनों। मैं हमेशा, मैं खुद, बल्कि मेरा तो कोई दोस्त मंदिर जा रहा हो तो उसको कहता हूँ यार जाके मेरे लिए दुआ कर।
हूँ। ऐसा ही है, मेरे साथ भी ऐसा ही है। <laughs> मेरे एक दोस्त अक्सर ही मंदिर जाते रहते हैं, तो उसको मैं कहती हूँ, और बड़ी दूर दूर के मंदिर में जाता है घर से, तो मैं उसको यही कहती हूँ मेरे लिए दुआ करना मंदिर में।
लेकिन दिल से मांगी हुई दुआ जो है वो लाजमी।
बिल्कुल ऐसा ही है। Thank you so much sir कि आपने आज ज्वाइन बहुत शुक्रिया।
Thank you.
Thank you.
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का पूरा डिस्कशन और उनके पॉजिटिव एनालिसिस आपको काफ़ी पसंद आए होंगे और इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। जैसे खुद आपने देखा Sajid Tarar साहब ने कहा कि ज़रूरत पाकिस्तान को है भारत के साथ ट्रेड करने की, ना कि भारत की ज़्यादा ज़रूरत है। दूसरी ओर आपने देखा जैसे उन्होंने कहा कि भारत पाकिस्तान से कम से कम 100 साल आगे निकल चुका है और जैसे कि हम जानते हैं कि पिछले कुछ दिनों से कई सारे पाकिस्तानियों के, खासकर पाकिस्तानी मंत्रियों के भारत को लेकर बयान आ रहे हैं और वो पार्लियामेंट में खड़े होकर भारत की तारीफ कर रहे हैं कि भारत चांद पे पहुंच गया और पाकिस्तानी गटर में गिर रहे हैं। और हमने देखा है कि हमेशा Sajid Tarar साहब जो तारीफ करते हैं प्रधानमंत्री मोदी की, वो उनके नेशनलिज्म यानी कि उनकी राष्ट्रीय भक्ति पे करते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और share जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।